Hello guys, welcome to my YouTube channel InfoSafety. Guys, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कुछ इम्पोर्टेंस Safety डेफिनेशन के बारे में बात करेंगे। जैसे कि आइए हम देखते हैं what is safety. Safety क्या होता है? Safety is condition which give you freedom from hazards, risk and accident which may cause injury, damage और लॉस। एक ऐसा ये कंडीशन है जिसमें से हैजर्ड्स, accident, risk से आपको बचाता है, दूर रखता है, या दूसरे इस प्रकार बोल सकते हैं the absence of risk from serious personal injury. जो भी पर्सनल इंजरी होने से ये दूर रखता है, बचाता है, उसको हम Safety बोलते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे कि हैजर्ड्स क्या होता है, खतरा क्या होता है। Any things that has potential to cause harm, कोई भी ऐसा चीज़ जिस जो आपको खतरा पहुंचा सके, जो आपको क्षति पहुंचा सके, उसको हम हैजर्ड्स बोलते हैं। जैसे कि फायर hazard हुआ, पर्सनल इंजरी हुआ, वर्क एट हाइट हुआ, ये सब हैजर्ड्स होते हैं। नेक्स्ट अब हम बात करेंगे कि risk क्या होता है। What is risk? Risk क्या होता है? Risk is probabilities of being harm by any hazards. यह एक किसी भी hazard से एक चांसेज होता है, किसी भी hazard से हार्म होने का कितना प्रोबेबिलिटीज़ है, उसको हम खतरा बोलते हैं। Risk is probabilities of being harm, ये एक चांसेज है किसी भी हार्म को होने के लिए किसी भी hazard से। इसका फार्मूला होता है risk is equal to likelihood multiply severities. आइए हम देखते हैं ये फार्मूला का यूज़ कब करते हैं, जब JSA बनाते हैं या Risk Assessment बनाते हैं, जब ये फार्मूला का यूज़ होता है। आइए हम देखते हैं कि लाइकलीहुड क्या होता है। Likelihood chances and probabilities of hazard occurrence, यह किसी भी हैजर्ड्स को अकर होने का कितना चांसेज है, प्रोबेबिलिटीज़ कितने ही, संभावना कितना है, उसको हम लाइकलीहुड बोलते हैं। और सेवेरिटीज़ क्या होता है, consequence and impact of the hazards. और कोई भी हैजर्ड्स हो जाता है तो उसको क्या खतरे का आउटकम क्या निकलेगा, उसका परिणाम क्या निकलेगा, उसको हम सेवेरिटी बोलते हैं। आइए हम देखते हैं कि Risk Assessment क्या होता है। Risk Assessment एक इसेंशियल डॉक्यूमेंट्स होता है किसी भी वर्क को स्टार्ट करने के लिए, वो उसमें क्या-क्या हैजर्ड्स होता है और उसका क्या प्रिकॉशन लेना पड़ता है, उसका risk लेवल क्या होता है, ये पूरा इसमें मेंशन होता है। Risk assessment is the method to systematically examine a job, identify the hazards, evaluate the risk and specify control measures और प्रिकॉशनरी मेजर्स। ये इसमें क्या-क्या खतरा होता है उसको आइडेंटिफाई करता है, इवेल्युएट करता है और एक स्पेसिफाई प्रिकॉशनरी मेजर को सजेस्ट करता है। ये एक ऐसा डॉक्यूमेंट्स है, इसमें पूरा मेंशन रहता है आपके वर्क रिलेटेड क्या-क्या खतरा होता है और ये कैसे कंट्रोल होता है, उसका लेवल हाई हुआ तो उसको कैसे कंट्रोल करके फिर वर्क को स्टार्ट किया जाता है। कोई भी काम करने के लिए Risk Assessment एक डॉक्यूमेंट्स रहता है, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। बिना Risk Assessment का कोई भी काम नहीं कर सकते हैं। अब आइए हम बात करते हैं कि how many step of risk assessment. जो जो डॉक्यूमेंट्स होता है Risk Assessment, उसमें क्या-क्या स्टेप्स होता है, किस किस स्टेप से मिलके वो कंप्लीट जैसे ये Risk Assessment बनता है।
फर्स्ट वन होता है कि आइडेंटिफाई द हैजर्ड्स, हैजर्ड्स को आइडेंटिफाई करते हैं। उसके बाद से decide who might be harm and how, उसके बाद से डिसाइड होता है कौन और कैसे इसको, कौन हार्म होता है और कैसे होता है, किसको हार्म होता है, कैसे होता है। Then evaluate the risk and take precaution, उसको risk को इवेल्युएट करते हैं कितना लेवल ऑफ risk का है और देन उसके अकॉर्डिंग हम टेक प्रिकॉशन लेते हैं, उसका प्रिकॉशन लेते हैं। देन इम्प्लीमेंट द प्रिकॉशन, और वो प्रिकॉशन को इम्प्लीमेंट करते हैं और उसके बाद से रिव्यू एंड अपडेट करते हैं अगर कुछ नेसेसरी हुआ तो। और रिव्यू और अपडेट करने का एक अलग प्रोसीजर होता है, कब रिव्यू किया जाता है, कब अपडेट किया जाता है, इसके बारे में हम आपको नेक्स्ट बताएंगे। नेक्स्ट हम बात करेंगे कि JSA क्या होता है। JSA भी एक एसेंशियल डॉक्यूमेंट्स होता है, job safety एनालिसिस उसको बोलते हैं। किसी भी काम को स्टार्ट करने के पहले ये भी एक नेसेसरी होता है, जैसे JSA होता है वैसे risk Assessment भी होता है। ये दोनों डॉक्यूमेंट्स सेम काम करता है, बट किसी किसी कंपनी में JSA चलता है, किसी किसी कंपनियों में risk Assessment चलता है। दोनों का मकसद यही है कि hazard को इवेल्युएट करना और उसको मिनिमाइज करना। Job safety analysis is the step by step analysis of the job to know about its hazard and precaution. Next हम बात करेंगे कि how many step of JSA। इसका भी पांच स्टेप्स होता है, फाइव स्टेप होता है। आइडेंटिफाई द job, job को आइडेंटिफाई करते हैं क्या हॉट वर्क है, कोल्ड वर्क है और क्या क्या एक्टिविटीज़ परफॉर्म करने का है। देन उसके बाद से हम job को स्टेप में ब्रेक करते हैं, break down the job into steps, then identify the hazard of each steps of job, then specify precautionary measure, then implement the precautionary measures. और सेम इसका भी एक रिव्यू एंड अपडेट होता है जो कि इसमें मेंशन नहीं रहता है। ये भी जैसे कि जैसा ही एक्सपायर होता है और इसका रिव्यू करना पड़ता है और अपडेट भी करना पड़ता है जब कभी भी ज़रूरत पड़ता है। तो आइए हम देखते हैं कि JSA और risk Assessment में क्या डिफरेंस होता है, डिफरेंट क्या होता है। JSA only specify hazard and precautions. JSA space केवल स्पेसिफाई करता है hazard और प्रिकॉशन का, जबकि risk assessment specify hazards, precaution and risk associated with each hazards. एक एक hazard से क्या क्या risk एसोसिएट हो रहा है उसके बारे में भी ये risk Assessment बताता है। तो वो किसी किसी कंपनियों में JSA फॉलो होता है, किसी कंपनियों में risk Assessment होता है। दोनों का एक ही काम है, हैजर्ड्स को कंट्रोल करना। और हम बात करेंगे कि व्हाट इज़ accident, accident क्या होता है, accident का डेफिनेशन क्या होता है। It is unplanned unwanted event which can cause damage to properties, environment and even death to person. यह एक ऐसा अनप्लान्ड अनवांटेड इवेंट होता है जो कि प्रॉपर्टी डैमेज कर सकता है, ये प्रॉपर्टी इन्वायरमेंट डैमेज कर सकता है और कभी-कभी आपका डेथ भी होने के चांसेस रहता है। उसके बाद से incident क्या होता है? Any unwanted any unplanned occurrence is called incident. और ये incident किसको बोल सकते हैं? कोई भी ऑकरेंस को, कोई भी अनप्लान्ड इवेंट हो, कोई अनवांटेड इवेंट हो, उसको घटना को हम incident बोल सकते हैं। आइए हम बात करते हैं near miss के बारे में। near miss क्या होता है? It is unwanted and unplanned event which does not cause any harm. यह एक ऐसा अनप्लान्ड अनवांटेड है जो कि कोई खतरा नहीं पहुंचाता है, नहीं पहुंचा सकता है, बट लेकिन it has potential to cause harm, लेकिन इसमें क्षमता होता है हार्म पहुंचाने का, क्षमता होता है इसमें कॉज हार्म होता है, नुकसान पहुंचाने का क्षमता होता है। जैसे कि बाल बाल बचना, कोई घटना घट हो गया, जस्ट मिस हो गया, स्लिप हो गया, उसको हम near miss बोलते हैं। अब हम बात करेंगे कि अनसेफ कंडीशन है और अनसेफ action क्या होता है। Unsafe condition is hazardous condition which could direct permit to occurrence of accident. यह एक hazardous कंडीशन होता है, अनसेफ कंडीशन, जो कि डायरेक्टली परमिट देता है किसी भी accident होने का। एक रिक्सी कंडीशन को भी अनसेफ कंडीशन बोलते हैं। और अनसेफ action क्या होता है? Any violation against safety rules and regulation is called unsafe action. कोई भी रूल रेगुलेशन के safety से वायलेशन करता है, कोई भी रूल रेगुलेशन safety से हट के काम होता है, उसको हम अनसेफ action बोलते हैं। और नेक्स्ट हम बात करेंगे कि एच आई पी क्या होता है, hazard आइडेंटिफिकेशन प्लान क्या होता है। यह एक ऐसा डॉक्यूमेंट्स होता है जो कि कॉन्ट्रैक्टर को सबमिट करना पड़ता है क्लाइंट के, क्लाइंट को। जब कभी क्लाइंट ने कॉन्ट्रैक्टर को वर्क देता है तो एक उसमें क्या क्या वर्क है इसमें और वर्क रिलेटेड क्या क्या हैजर्ड्स है और उसको क्या क्या कंट्रोल मेजर है, प्रिकॉशंस क्या है, वो कॉन्ट्रैक्टर को बना के उसको क्लाइंट को सबमिट करना पड़ता है। और हम बात करेंगे method of statement. Method of statement भी एक ऐसा डॉक्यूमेंट्स होता है जो कि आपको कौन सा वे में आप काम एग्जीक्यूट करना चाहते हैं उसका स्टेप बाय स्टेप रहता है।
हाँ, अब हम बात करेंगे कि Safety policy क्या होता है, HSE policy क्या होता है। HSE policy is a written statement of commitment by top management of the organization. Every company has social legal obligation to provide a safe and healthy working environment to all his employee. ये एक ऐसा रिटन डॉक्यूमेंट्स होता है जो कि टॉप मैनेजमेंट के द्वारा साइन किया रहता है और ये बहुत ही एसेंशियल डॉक्यूमेंट्स होता है किसी भी कंपनी का। So thank you very much guys इस वीडियो को देखने के लिए। और गाइस आप, अ, इस वीडियो को देखिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much.